रेखा गणेशन, जो कि रेखा के नाम से प्रख्यात हैं, भारतीय फिल्मों की मशहूर अदाकारा हैं, जो कि मुख्यतः हिंदी फिल्मों में दिखाई देती हैं। अपनी वर्सिटैलिटी और हिंदी फिल्मों की बेहतरीन अभिनेत्री मानी जाने वाली रेखा ने अपने करियर की शुरुआत 1966 में बाल कलाकार के तौर पर तेलुगु फिल्म RangulaRatnam से की थी। मुख्य अभिनेत्री के तौर पर उनका डेब्यू 4 साल बाद फिल्म सावन भादो से हुआ था। वे अपने लुक्स को लेकर हमेशा चर्चा में रहीं और 1970 तक आते-आते वे अभिनेत्री के रूप में स्थापित हो गईं। रेखा ने अपने 40 सालों के लंबे करियर में लगभग 400 से ऊपर फिल्मों में काम किया है। अपने करियर के दौरान उन्होंने कई दमदार रोल किए और कई मजबूत फीमेल किरदार को पर्दे पर बेहतरीन तरीके से पेश किया। और मुख्य धारा के सिनेमा के अलावा उन्होंने कई आर्ट फिल्मों में भी काम किया, जिसे भारत में पैरेलल सिनेमा कहा जाता है। उन्हें 3 बार फिल्म फेयर पुरस्कार मिल चुका है, 2 बार सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का और 1 बार सर्वश्रेष्ठ सह अभिनेत्री का, जिसमें क्रमशः खूबसूरत, खून भरी मांग और खिलाड़ियों का खिलाड़ी जैसी फिल्में शामिल हैं। उमराव जान के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार भी मिल चुका है। 2010 में उन्हें भारत सरकार की ओर से पद्मश्री सम्मान से नवाजा गया। आइए हम उनके बचपन की कुछ बातें करते हैं। रेखा का जन्म चेन्नई में तमिल अभिनेता GeminiGanesan और तेलुगु अभिनेत्री पुष्पावली के यहाँ हुआ था। उनके पिता अभिनेता के तौर पर काफी सफल हुए और रेखा भी उन्हीं के पदचिन्हों पर चली। वे तेलुगु को अपनी मातृभाषा मानती हैं। वे हिंदी, तमिल और इंग्लिश भी अच्छे से बोल लेती हैं। Rekha popular church park convent Chennai की एलुमनाई रही हैं। रेखा ने अभिनय क्षेत्र में करियर बनाने के लिए पढ़ाई छोड़ दी। रेखा ने 1990 में दिल्ली के कारोबारी मुकेश अग्रवाल से शादी कर ली। अफवाह ये भी उड़ी कि उन्होंने 1973 में अभिनेता विनोद मेहरा से शादी की थी, लेकिन 2004 में सिमी गरेवाल के टीवी इंटरव्यू में रेखा ने मुकेश के साथ उनकी शादी का खंडन किया और उन्हें अपना वेल विशर बताया। वे अभी मुंबई के बांद्रा इलाके में रहती हैं। चलिए अब हम आपको रेखा के फिल्मी करियर के बारे में बताएंगे। रेखा जी बाल कलाकार के तौर पर तेलुगु फिल्म RangulaRatnam में दिखाई दी।
जिसमें उनका नाम बेबी भानु रेखा बताया गया। 1969 में हीरोइन के रूप में उन्होंने अपना डेब्यू सफल कन्नड़ फ़िल्म ऑपरेशन जैकपॉट नल्ली CID 999 से किया था, जिसमें उनके हीरो राजकुमार थे। उसी साल उनकी पहली हिंदी फ़िल्म अनजाना सफ़र रिलीज़ हुई थी। फ़िल्म के एक किसिंग सीन के विवाद के चलते ये फ़िल्म नहीं रिलीज़ हो पाई। बाद में इस फ़िल्म को दो शिकारी के नाम से रिलीज़ किया गया। 1981 में आई उनकी उमराव जान फ़िल्म उनके करियर की बेस्ट फ़िल्मों में से एक रही और इस फ़िल्म के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का राष्ट्रीय पुरस्कार भी दिया गया। इसके बाद भी उनकी कई फ़िल्में आईं जो कि हिट हुईं। 1990 के दौरान रेखा की सफलता में गिरावट आई। उन्होंने कई ऐसी फ़िल्मों में काम किया जो कि खास कारोबार नहीं कर पाई और आलोचकों से भी अच्छी प्रतिक्रियाएँ नहीं मिली। इस दौरान श्रीदेवी और माधुरी दीक्षित जैसी अभिनेत्रियों की एंट्री हो चुकी थी और वो काफ़ी चर्चा में थी। इसके बाद उन्होंने कामसूत्र, अ टेल ऑफ़ लव और खिलाड़ियों का खिलाड़ी जैसी फ़िल्मों में काम किया। खिलाड़ियों का खिलाड़ी ने काफ़ी अच्छा कारोबार किया और फ़िल्म उस साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्मों में से एक रही। इस फ़िल्म में पहली बार रेखा ने मैडम माया का नेगेटिव किरदार निभाया था। फ़िल्म में अक्षय कुमार और रवीना टंडन भी थे। 2000 आते आते उन्होंने फ़िल्में कम कर दी और कुछ ही फ़िल्मों में दिखाई दी। इस दौरान वे फ़िल्म बुलंदी में दिखाई दी। 2001 में वे फ़िल्म लज्जा में दिखाई दी। फिर वे राकेश रोशन की फ़िल्म कोई मिल गया में ऋतिक की मां के किरदार में पर्दे पर आई। तो वहीं फ़िल्म परिणीता में वो एक आइटम नंबर भी करती हुई नज़र आई। इसके बाद भी उन्होंने कई फ़िल्में की, लेकिन वो फ़िल्में बड़े पर्दे पर सफल नहीं रहीं। मगर आज भी रेखा की एक झलक पाने को लोग तरसते हैं। और वक्त के साथ शायद सब कुछ बदल गया, लेकिन कुछ नहीं बदला तो बस रेखा की खूबसूरती नहीं बदली। इसी।
मुझे तुम नज़र से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी भुला ना सकोगे। न जाने मुझे क्यों यकीन हो चला है, मेरे प्यार को तुम मिटा ना सकोगे। मुझे तुम नज़र से।
हमें ये कहना चाहिए कि रेखा सुपरस्टार। आप खुद ऐसा महसूस करती हैं, आप कॉन्शियस हैं इस बात की कि आप एक सुपरस्टार हैं?
मैं इस बात से काफ़ी कॉन्शियस हूँ कि आप लोग ये समझते हैं कि मैं सुपरस्टार हूँ।
मैं यही समझती हूँ कि मैं एक आर्टिस्ट हूँ।
लेकिन सुपरस्टार बनने के लिए आपकी मंजिल, आपका रास्ता मंजिल तक पहुंचने के लिए बहुत आसान था या मुश्किल था?
काफ़ी साल तक मुझे तो, क्योंकि मेरे इन माय केस मैं बहुत छोटी थी जब मैं आई थी, तो मेरे साथ तो ऐसे ही हुआ कि ओवरनाइट मैं स्टार बन गई थी, तो it was quite easy for me.
लेकिन आपके
बाद में काफ़ी सालों के बाद, दस सालों के बाद मुझे लगा कि इट्स नॉट जस्ट स्टार बनना ही सिर्फ वो नहीं है, आर्टिस्ट भी बनना चाहिए।
लेकिन आपके पिता भी साउथ इंडिया के बहुत जाने माने एक्टर थे, आपकी माता भी एक्ट्रेस थी।
जी जी। जी।
आपको उन्होंने कोई ट्रेनिंग दी, कोई एनकरेज किया एक्टिंग के लिए?
मेरी मेरी मम्मी ने काफ़ी, बल्कि उन्होंने, मैं नहीं चाहती थी कि मैं कभी एक्ट्रेस बनूं। आप किसी भी एक्टर को पूछेंगे आमतौर पे वो लोग यही कहते हैं कि मैं, मेरा बचपन से ही शौक़ था फिल्म एक्टर बनने का, और इन माय केस ऐसा नहीं है। मैं कभी नहीं चाहती थी कि मैं एक्ट्रेस बनूं, मुझे तो मार मार के बनाएगा।
तो आपने शुरू में क्या कोई साउथ इंडियन फिल्मों में एक्टिंग की?
जी हाँ, मैं चाइल्ड आर्टिस्ट थी, तीन साल की उम्र से मैं काम कर रही हूँ।
फिर बम्बई कब आई?
बम्बई जब मैं तेरह साल की थी।
फिर कैसे फिल्मों में कैसे ब्रेक किया आपने?
एक साहब थे कुलजीत पाल और शत्रुजीत पाल, दोनों भाई थे, तो वो नई हीरोइन ढूंढने के लिए वो लोग मद्रास आए, तो किसी ने कहा कि एक साउथ इंडियन लड़की है, थोड़ी बहुत हिंदी बोल लेती है, but I didn't know to speak Hindi at all, बिल्कुल नहीं पता। उन्होंने कहा कि चलो देख लेते हैं। So they came to my mother और देख लिया, तो मुझसे पूछने लगे कि आपको हिंदी आती है? तो मैंने कहा नो। आपको हिंदी फिल्मों में काम करना है? तो मैंने कहा नो। ठीक है, आपको कल आकर के साइन कर लेते हैं हम। मैं यही समझती हूँ कि you know it's destiny, it was destiny that I had to come. मुझे हिंदी फिल्मों में काम करना ही था, तो आ गई मैं।
लेकिन आप क्या समझते हैं कुछ आपके माता पिता का उन पे असर था कि वो बहुत बड़े एक्टर एक्ट्रेसेस हैं?
पिता तो नहीं, you know mother yes, बहुत वो चाहती थी कि मैं फिल्मों में काम करूं।
फिर पहली फिल्म के बाद आपका शौक़ और बढ़ा?
बिल्कुल भी नहीं, मैं ये कह रही हूँ ना, कम से कम छः सात साल तक तो I didn't like what I was doing.
बिल्कुल नहीं।
यही था कि बस ज़बरदस्ती खींच करके शूटिंग में, शूटिंग जाती थी, डबल शिफ्ट्स करती थी, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा।
फिर आपका रवैया कब बदला, कब आपने सोचा कि नहीं अब सीरियसली काम करना चाहिए?
कुछ सेवेंटी जी सेवेंटी फोर सेवेंटी फाइव में। हालांकि my first film Sawan Bhadon was a big hit और सब लोग ये कह यही कह रहे थे कि शी इज़ वेरी गुड और she is overnight star and everything, but मुझे तो हाँ ये था कि बस मेरे classmates who were still in school वो लोग देखेंगे and I will be very proud of myself, that's it.
I didn't know कि मैं क्या कर रही थी, बहुत छोटी थी।
आपने कहा आपको हिंदी नहीं आती थी, आपने कहा नो, लेकिन आपने सीखी फिर हिंदी?
जी, अभी भी मैं ठीक से नहीं बोल सकती, बिल्कुल नहीं सीखी, अपने आप आ गई, मतलब थोड़ी बहुत, जितनी बहुत मैं बोलती हूँ।
अपने आप आ गई। अच्छा, सावन भादों के बाद से अब तक कुछ याद है आप कितनी फिल्मों में हीरोइन आ चुकी हैं?
जी हाँ, 400 फिल्मों में।
चार?
100।
चार सौ फिल्मों में?
जी जी। <laughs> That's surprising, yes, it's four, four hundred.
अच्छा, और अभी मतलब ये
Not since सावन भादों, बचपन से अब तक।
ये सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ, अभी जारी है।
जी जी हाँ, अभी तो शुरू हुआ है।
आपके जो श्रोता हैं, जो दर्शक हैं, वो आपके डांस को भी बहुत पसंद करते हैं। आपने डांस कहाँ से सीखा?
आप यकीन नहीं करेंगे लेकिन मैंने कभी डांस सीखा ही नहीं, कभी नहीं सीखा। मेरे, हमारे यहाँ, हमारे फैमिली में यही है कि बचपन से सभी डांस करते हैं, माय मदर, माय सिस्टर्स। और प्रोफेशनली अगर आप देखा जाए तो हाँ, ज़बरदस्ती हम लोगों को डांसिंग स्कूल मम्मी ने भेजा था ज़रूर, बट मैंने कभी ठीक से ध्यान से सीखा नहीं।
तो जब
अब मुझे लगता है कि आई विश मैं प्रोफेशनल ट्रेनिंग लेती तो।
लेकिन फिल्मों में तो हमने आपके बहुत अच्छे अच्छे डांस देखे हैं।
जी, बट मेरे ख्याल से इट्स नॉट डांस, मुझे ये लगता है कि इट्स योर फीलिंग, अंदर से जो आप फील करते हैं उसको आप if you feel it with your soul you know, तो वो यू नो अंग अंग में आ जाता है। It's your grace what you have, and I think हमारे फैमिली में सभी ग्रेसफुल हैं।
400 फिल्मों में आप काम कर चुकी हैं।
जी।
आपको कुछ अपनी पसंदीदा फिल्में याद हैं जो आपको पसंद आई हों?
छः सात साल तक तो मुझे अपनी कोई भी फ़िल्म पसंद नहीं आई थी, लेकिन 75 के बाद घर मेरी एक फ़िल्म बनी थी, जिस फिल्म में मुझे पहली बार मुझे लगा कि मुझे एक्टिंग में इंटरेस्ट लेना चाहिए। एंड uh, मैंने जब वो फिल्म देखी तो कुछ सीन्स, पूरी फिल्म तो आज तक I didn't like any of my films, पर एक एक सीन, वो जो रेप सीन की, आपने देखी वो फिल्म घर, तो दैट रेप सीन मैंने जो किया, मुझे लगा कि हाँ दिस इज़ काफ़ी रियलिस्टिक, और उस फिल्म से मुझे लगा कि थोड़ा थोड़ा interest, I must take interest in acting.
जी हाँ। Umrao Jaan में आपका रोल बहुत सराहा गया, सबने सराहा, जो बिल्कुल ख़ास लखनऊ का एक रोल था।
जी।
आपने वो सब तहज़ीब, उसकी झलक कैसे दी? किसी से ख़ास कोई ट्रेनिंग ली, कोई कोचिंग ली?
जी नहीं, बिल्कुल नहीं। I know it's very difficult to believe, but मैंने कभी, मुझे एक शब्द उर्दू का, I can't speak, I I have never learned the language, मैंने कभी सीखा नहीं। एंड अभी भी की का में काफ़ी, you know, it's, I know it's, I shouldn't be saying this, but I want you to know it's true. And Umrao Jaan में तो मुझे कुछ ऐसी ख़ास बात लगी नहीं कि यू नो नेशनल अवार्ड वाली बात कम से कम I think I didn't deserve it. But उसमें एक अच्छी बात क्या थी कि मैंने, जैसे कि मैं किसी और से भी कह रही थी कल, कि उस फिल्म का एक कुछ माहौल ही कुछ बन गई, you know it was just had to happen. और उस वक्त कुछ ऐसी फेज़ में मैं गुस, उस ऐसी मरहलों से मैं गुजर रही थी कि वो बात शक्ल पे आ गई। बाकी अगर आप कहें कि कुछ फैंटास्टिक परफॉर्मेंस की बात अगर आप करें तो मुझे तो बिल्कुल भी नहीं लगा कि कुछ ख़ास परफॉर्मेंस।
खैर ये तो आपका ख्याल है, लेकिन
मैं सच्ची कह रही हूँ, फेस किसी ने मुझसे कहा कि you know your your performance was very restrained, कि आप इतनी एक रिस्ट्रेन्ड परफॉर्मेंस दी आपने। असल में बात यूँ थी कि my face is so blank that you can not see what I feel inside my heart.
देखिए उमराव जान की बात हो रही है इसलिए मैं कह सकता हूँ आपकी ज़र्रा नवाजी है, वरना वो तो आप अपने दर्शकों से पूछिए कि आपने कैसा रोल किया था।
आप ऐसे यही तो मैं कह रही हूँ, लोगों को ये लगता है कि बड़ी एक रिस्ट्रेन्ड परफॉर्मेंस हुई है, पर मुझे तो बिल्कुल भी नहीं लगता है।
अच्छा, अब बारह सालों में तकरीबन आपने चार सोलह साल सोलह सालों में आपने चार सौ फिल्मों में काम किया।
जी। सोलह साल। जी। जी नहीं, तीन साल की उम्र से मैं पूरी जी जी कुल मिला के
तीन साल की उम्र से कुल मिला के आपने को, को, कुल मिला के चार सौ फिल्मों में काम किया और अभी शायद चार सौ फिल्मों में हम आपको और भी देखेंगे।
जी। इंशाअल्लाह ज़रूर। <laughs>
लेकिन आपने अभी गॉसिप की बात की थी, ख़ास तौर से हमारे जो फिल्मी रसाले निकलते हैं उनमें जो गॉसिप आता है, और सुपरस्टार होने के नाते आपके गॉसिप हमें ज़्यादा पढ़ने को मिलते हैं।
जी।
अब हम ये नहीं कह सकते वो उनमें क्या सच्चाई है क्या झूठ है, लेकिन आप जब खुद पढ़ती हैं वो अब गॉसिप्स अपने बारे में तो आपको कैसा लगता है?
शुरू शुरू में तो समझ में ही नहीं आया। लोग बोलते थे कि she is very frank person, और इसको कहते हैं ना हिंदी में पटाखी, she was that's what.
जी।
लेकिन uh, मुझे कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा। पर बाद में जब दैट वाज शुरू शुरू में, मतलब 69 में मैं बम्बई आई, तब 69 से 74 तक तो मुझे कुछ ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। लेकिन 74 के बाद कुछ ज़्यादा ही उन लोगों ने दे टुक एडवांटेज, और मैं जो कहूँ उसका कुछ उल्टा ही पट्टी बना के कुछ अपना मिर्च मसाला मिला करके वो लोग विद द रिज़ल्ट कुछ ज़्यादा ही फ्रैंक एक पिक्चर उन्होंने पेंट किया जो मैं बिल्कुल भी नहीं हूँ। तो 75 76 के बाद मैंने ये सोचा कि इन लोगों से बात ही नहीं करना चाहिए, फजूल है, बिकॉज़ जो हम कहें वो तो लिखते ही नहीं है। तो मैं बिल्कुल बात करना मैंने बंद कर दिया, स्पेशली गॉसिप फिल्म मैगज़ीन से। उससे पहले क्या है, जैसे मैं हूँ चुलबुली, जैसे मैं थी, अब कुछ ज़्यादा, अब तो मैं नींद में हूँ इसलिए थोड़ी कम।
जी, मतलब ये सिर्फ आज की बात है।
<laughs> जी हाँ, सिर्फ आज की बात है।
<laughs>
आई एम रियली टोटली, मैं मुझे पता नहीं कि मैं क्या बात कर रही हूँ, इसमें आँख ऐसी बंद हो रही है।
नहीं, आप बहुत अच्छी बात कर रही हैं।
जी अच्छा, चलो ठीक है।
तो इन गॉसिप्स का कोई ख़ास असर नहीं होता।
तो नहीं, जैसे मैं आपसे कह रही थी कि आ, पहले तो मैं बात करती थी, I was friendly with everybody, मुझे तो फ़र्क ही नहीं पड़ता था कि आप गॉसिप मैगजीन से आए हैं या जर्नलिस्ट है, मुझे तो आप एक इंसान हैं। So as a person to person मैं बात करती थी और मैं बहुत खुली बात करती थी। I used to talk very nicely and I used to give them good answers. तो उसमें जो है they used to always mix कुछ ना कुछ लगा करके, तो एक हद तक तो मुझे तो लगता था चलो ठीक है, you know I used to take it with a good pinch of salt, but after some time it got so much. एक फिल्म मैगजीन ने तो इतना ज़्यादा किया कि they started adding four letter words. और बम्बई का एक, बम्बई की लैंग्वेज में एक है वर्ड जिसका नाम है, जिसको कहते हैं बिंदास, पता नहीं आपने सुना है कि नहीं। बिंदास मतलब बिल्कुल बिंदास, लापरवाही से, and she doesn't care. Bohemian is a very decent word, but she doesn't care for anything, care है, केयर हूँ। मैं बिल्कुल ऐसी नहीं हूँ, हालांकि मैं बहुत ट्रेडिशनल, बहुत ओल्ड फैशन्ड और बहुत गॉड फियरिंग हूँ। जो ऐसा लगा ही नहीं, मैं मैगजीन पढ़ करके मैंने कहा कि ये किसकी बात कर रहे हैं भाई, ये तो मैं हूँ ही नहीं, पता नहीं किसकी बात कर रहे हो। मुझे बहुत गुस्सा आया, उससे ज़्यादा I felt very hurt. और जब मुझे बहुत बुरा लगता है, बुरी लगती कोई बात, तो मैं चुप हो जाती हूँ। So that's exactly what I did, चुप हो गई।
वापस आपकी फ़िल्मों की तरफ, हर प्रोड्यूसर डायरेक्टर ये चाहता है कि रेखा फ़िल्म की हीरोइन हो। आप इतनी ज़्यादा फ़िल्मों में काम करती हैं, आपको वक्त कहाँ से मिलता है कि आप स्क्रिप्ट देखें और फिर ये तय करें कि आपने काम करना है या नहीं करना?
मुझे कुछ आदत सी हो गई है शुरू से। जैसे पहले तो मैं स्क्रिप्ट पढ़ती नहीं थी, जो भी है मम्मी या somebody used to approve of it, but जब से मैं स्क्रिप्ट पढ़ने लगी हूँ, मैं हर चीज़ बहुत जल्दी डिसाइड कर लेती हूँ। I have got a very computerized mind. तो एक बार पढ़ लिया और इतनी फिल्मों में काम करती हूँ, हिंदुस्तानी फिल्में मोर और लेस उनकी जो फ्रेमवर्क है सेम होती है। तो ए, अ, अभी तो ऐसा हो गया कि डायलॉग पढ़ते ही ऐसा लगता है कि हाँ, इस लाइन के बाद दूसरे लाइन में क्या बोलने वाले हैं, हमको तो पता ही है। So it comes very naturally and very mechanically, I am sorry to say.
तो अब तो आपको इस बात का एहसास है कि आप सुपरस्टार हैं फ़िल्मों की और लाखों करोड़ों बल्कि आपके फैंस भी हैं, न सिर्फ हिंदुस्तान में बल्कि दुनिया भर में।
आप बार बार कहे जा रहे हैं कि सुपरस्टार। जी।
लेकिन आप फ्यूचर का, भविष्य का कभी सोचती हैं कि आप शायद इतने सालों में हीरोइन ना रहें, फिर भी आप एक्टिंग जारी रखेंगी?
हीरोइन, जब से मैंने होश संभाला कि acting, what acting is all about, मैंने कभी सोचा नहीं कि मैं हीरोइन का काम करूँगी या वैम्प का काम करूँगी। मैंने एक फ़िल्म में काम किया जिसका नाम है दो अनजाने, आपने देखी है फ़िल्म?
जी नहीं, मैंने नहीं देखी।
उसमें I was playing a more or less a vamp's role, काफ़ी नेगेटिव कैरेक्टर थी। तो it's not a heroine which really matters, it's my role. अगर रोल अच्छी है तो मैं कोई भी रोल, बट ये ऐसा होता गया है कि अभी तक मैं हीरोइन कर, का काम कर रही हूँ, लेकिन फ्यूचर में Even if I am not doing a heroine's role it's okay. कोई ज़रूरी नहीं है।
अब ज़्यादा नहीं सोचती।
फ्यूचर के बारे में भी सोचती नहीं हूँ मैं, आज के बारे में सोचती हूँ। फ्यूचर में कुछ कोई कह सकता है कि क्या होगा, कल का पता नहीं है।
हिंदुस्तान में आजकल दो तरह की फ़िल्में बन रही हैं, एक जिसे कहते हैं आर्ट फिल्म्स और एक माफ़ कीजिएगा चालू फ़िल्म।
जी जी,
आप आर्ट फ़िल्मों में भी काम कर चुकी हैं या
बहुत सारे। जी,
कुछ याद है आपको कौन सी थी वो?
बहुत सारे हैं। विजेता, कलयुग, अभी हाल ही में मैंने एक फिल्म में काम किया, मुसाफिर, नसीरुद्दीन शाह के साथ। आर्ट फिल्म किसको कहते हैं आप? मुझे तो लगता ही नहीं है art film. Art film is a low budget film. For me film is a film, whether it's an art film और
मेरे ख्याल में आर्ट फ़िल्म आमतौर से लोग ये समझते हैं जिनमें एस्केपिज्म ना हो, ज़्यादा रियलिटी, गाने कम।
realistic. Silsila was an art film then <laughs> because it was very realistic.
आपके कोई फेवरेट डायरेक्टर या प्रोड्यूसर हैं या ये सही नहीं पूछना सवाल?
जी नहीं, <laughs> बिल्कुल सही है, आप पूछते जाइए। फेवरेट तो आई मैं एडमायर करती हूँ काफ़ी डायरेक्टर्स को। राज कपूर को मैं बहुत एडमायर करती हूँ। I think is one of our best directors. मैं ख़ास तौर से इसलिए राज जी का नाम ले रही हूँ बिकॉज़ औरतों के लिए, फिल्म हीरोइंस के लिए he is the best director. He is very good. I would love to work with him.
जब आप किसी फ़िल्म में काम करने के लिए तैयार होती हैं तो आप ये भी पूछ
अच्छा, आपने नोटिस किया, सॉरी टू इंटरप्ट, कि आप हिंदी में सवाल पूछे जा रहे हैं और मैं बार बार इंग्लिश में जवाब दे रही हूँ।
कोई नहीं, कोई हर्ज नहीं। मेरे ख्याल में ये तो अब हमारी एक तरह से दूसरी ज़बान मिली-जुली बन ही चुकी है।
मैं अच्छी बात नहीं है।
हम्म।
हिंदी अगर बोले तो सिर्फ हिंदी, शुद्ध हिंदी बोलनी चाहिए। बट मेरे in my case it's माफ, आई टोल्ड यू मैं ज़्यादा हिंदी नहीं बोल सकती।
अच्छा। In my case it is माफ़, in your case it is माफ़।
<laughs> जी
अच्छा, मैं ये पूछ रहा था कि आप जब तैयार होती हैं किसी फ़िल्म में काम करने के लिए तो आप ये भी पूछती हैं कि हीरो कौन है?
हाँ, हाँ,
और कभी ऐसा हुआ कि उन्होंने कहा ये हीरो, आपने कहा मैं नहीं करूँगी,
मैं नहीं करूँगी।
मैं पार्ट नहीं करूँगी क्योंकि हीरो ये है, हीरो बदलें?
जी नहीं, ऐसा तो कभी नहीं हुआ है, ऐसा तो कभी नहीं हुआ। हाँ, ये ज़रूर कहा है कि इस रोल के लिए ये, ये पर्टिकुलर आर्टिस्ट सूट नहीं करते हैं, ये ज़रूर कहा है, सजेशन ज़रूर दी है, लेकिन मैंने ये कभी नहीं कहा कि अच्छा अगर ये हीरो है तो भैया हम नहीं काम करेंगे, क्योंकि मेरे स, मे, मेरा किसी ऐसे हीरो या किसी आर्टिस्ट के साथ ऐसी रैपो, बैड रैपो है नहीं। सबके साथ मेरा अच्छा रैपो है,
कोई ख़ास हीरो जिससे आपका बहुत अच्छा?
बहुत अच्छा। मेरा तो सबसे अच्छा तो मेरा रणधीर कपूर के साथ था। अनफॉर्चुनेटली अब मेरी कोई फिल्म नहीं है उनके साथ।
अमिताभ के साथ आपने बहुत सी फ़िल्मों में काम किया।
जी
अच्छा, ये तो फ़िल्मों की बात हुई। अब ये बताइए, आपने एक कोई टेप बनाया है, कोई ऑडियो टेप, वो क्या है ज़रा उसके बारे में ख़ुद बताइए।
जी, पचास करोड़ बार बता चुकी हूँ, यहाँ किसी को नहीं मालूम।
मुझे नहीं मालूम, इसलिए मुझे ज़रूर बताइए।
अच्छा जी, मैंने कुछ तीन साल पहले एक्सरसाइज योगा करना शुरू किया। उससे पहले मैं कभी योगा करती नहीं थी, किसी किस्म का एक्सरसाइज नहीं करती थी।
आ, फिर मैंने सोचा कि I like what I did, काफ़ी मुझे फ़र्क पड़ा योगा करने से। उस वक्त मैं कम फिल्मों में काम कर रही थी और मैं सोच रही थी कि मैं फ़िल्मों में काम करूं कि नहीं करूं। मेरे पास बहुत वक्त, मतलब free time I had. And then Rama Bans, Mrs I S Johar, आप सुन चुके हैं उनका नाम?
जी हाँ, मैंने सुना इसका।
हाँ, she is very good at yoga. तो उनसे मेरी मुलाकात हुई उन दिनों में। उन्होंने कहा कि why don't you come to the classes, Sea Rock में वो सिखा रही थी होटल में, तो मेरे घर के काफ़ी करीब है वो। तो मैंने कहा ठीक है, जाके ऐसे देख लेते हैं, कर लेते हैं। तो एक हफ़्ते में मुझे इतना फ़र्क पड़ा, बहुत मुझे अच्छा लगा। तो कहने लगे कि अगर आपको इतना अच्छा लग रहा है तो why don't you come out, you being a film star, and why don't you come out with the tape. तो वो टेप काफ़ी पॉपुलर भी होगा और and you you know because you are doing it, कोई नहीं तो आपके फैंस ज़रूर ख़रीदेंगे। तो मैंने कहा ठीक है, इट्स अ गुड आइडिया। तो it's an audio tape, it's not a video tape. तो मैंने किया, by God's grace it's a very big hit.
अब आप ये नहीं समझती कि एक वीडियो टेप भी अच्छा रहेगा?
जी हाँ, लेकिन योगा के साथ ऐसा है कि it's not a mobile, it's not a very full of life thing, it's very static. आप एक आसन में चले जाते हैं और फिर उसमें एक मिनट, इट्स अ वेरी काफ़ी स्लो बोरिंग मामला है, you know. It's not as boring to listen to it and do it, it's very because it's got beautiful Indian music है बैकग्राउंड में, बहुत अच्छा लगता है। लेकिन वीडियो वाली कोई बात नहीं कि देखो, और uh, मैं वीडियो के बारे में सोच रही हूँ, योगा का नहीं, something else. It will be unique, I will be doing it.
अच्छा, तो आप खुद रेगुलरली योगा करती हैं?
जी हाँ, जी हाँ।
तो ये कहना सही होगा कि आपकी खूबसूरती और इतने स्लिम रहने का राज योगा है?
स्लिम तो मैं अभी कहीं से नहीं हूँ, थोड़ी बहुत मैं मोटी हो गई हूँ क्योंकि अभी अभी हम लोगों ने अमेरिका का ट्रिप किया है, लेकिन हाँ, उससे काफ़ी फ़र्क पड़ा मुझे।
अच्छा, और इसके अलावा फ़िल्मी दुनिया के अलावा और योगा के अलावा आपके और क्या शौक़ है? वक्त मिलता है आपको पहले तो ये कुछ और करने के लिए?
जी हाँ, बहुत सारे शौक़ हैं मुझे।
कुछ बताइए हमें।
मुझे पेंटिंग का बहुत शौक़ है और गार्डनिंग का शौक़ है। बहुत सारा लंबा लिस्ट है, आप सुनना चाहेंगे सब कुछ?
हाँ हाँ, प्लीज़।
<laughs> अच्छा, गार्डनिंग का शौक़ है, इंटीरियर डेकोरेशन का शौक़ है और कपड़ों का शौक़ है, मतलब डिज़ाइन करने का शौक़ है, मेकअप का तो शौक़ है ही, ये तो सब जानते हैं। And I like looking at pretty faces और हेयर स्टाइल्स का शौक़ है। एवरीथिंग ब्यूटीफुल, जो भी खूबसूरत चीज़ है, जैसे flower arrangement, anything you just name it, वो सब कुछ करना चाहती हूँ मैं। ऑफ कोर्स सबसे ज़्यादा मैं फ़िल्म बनाना चाहती हूँ।
आप बनाना चाहती हैं फ़िल्म?
जी हाँ।
एक सवाल मैं आपके फैंस, आपके दर्शकों की तरफ से पूछने की जुर्रत कर रहा हूँ।
जी।
बहुत से लोग ये कहते हैं कि अब रेखा को भी चाहिए अपनी अपनी राय देने का सबको हक है। अब वो सेटल हो जाएं, शादी करें, आपका उस तरफ अभी कोई विचार नहीं।
जी। बहुत से लोग बहुत सी राय देते हैं, लेकिन हम जो चाहते हैं वो हम करेंगे। राय सुनते हैं, लेकिन अल्टीमेटली तो हम वही करते हैं जो हम चाहते हैं। और इस वक्त हम शादी करना नहीं चाहते। नहीं, आप पहले वो सवाल कर रहे थे ना, उस I didn't complete that. आपने कहा कि इसके बाद आप किस किस्म के रोल करना चाहेंगे या फिल्मों में काम करना चाहेंगे नहीं चाहेंगे।
जी। जी।
uh, मैं जैसे मैंने आपसे कहा कि कोई ज़रूरी नहीं कि मैं हीरोइन का काम करूँगी, लेकिन अभी अभी मैं समझ अभी मैं समझी हूँ कि what acting is all about, और मुझे बहुत अच्छा लगता है। और acting is the real thing in my life now, that's the only true thing in my life. और मैं बहुत एंजॉय कर रही हूँ इस वक्त। मैं एक दो साल तो मैं आंख बंद करके एक्टिंग करूँगी। आंख बंद करके मतलब ये नहीं कि लापरवाही से, मतलब बिल्कुल ज़रूरी करूँगी। उसके बाद मैं चाहती हूँ कि मैं फ़िल्मों में काम करूँ और उसके साथ साथ डायरेक्शन करूँ, उसके साथ साथ म्यूज़िक डायरेक्शन करूँ, उसके साथ साथ डांस डायरेक्शन करूँ, हर चीज़ करूँ।
अच्छा, एक आपसे मैं और दरख्वास्त करनी चाहता हूँ। आप अभी हाल ही में एक लंबा चौड़ा अमेरिका से टूर करके आई हैं कॉन्सर्ट्स का, जिसमें आपने कुछ डांस भी दिखाए, कुछ गाने भी गाए।
हाँ जी।
ज़ाहिर है आप अभी एयरपोर्ट से आई हैं, मैं डांस के लिए तो नहीं कहूँगा आपको यहाँ, लेकिन एक दरख्वास्त है हमको।
जी। हम लोग यहाँ भी शो शो ही तो करने आए हैं।
एक हाँ, यहाँ भी आपके शो हो रहे हैं, हमें कुछ थोड़ा सा ज़रा गुन गुनगुना के सुना दीजिए।
जी।
हम्म।
<laughs> कौन सा गाना गाऊँ?
जो आपको पसंद हो।
ghazal पसंद करते हैं आप?
हाँ, ghazal सुनाइए।
मेहदी हसन साहब आपको पसंद?
जी हाँ।
चलो ठीक है, मैं और I am not very sure if मैं सुर में गाऊंगी।
आप आप बिल्कुल सुर में होंगी।
अच्छा जी। हम्म, मुझे तुम नज़र से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी भुला ना सकोगे, न जाने मुझे क्यों यकीन हो चला है, मेरे प्यार को तुम मिटा ना सकोगे, मुझे तुम नज़र से। <laughs> Oh my God, thank you.
बहुत खूब रेखा जी, बहुत अच्छा आपने गाया।
नहीं नहीं नहीं, इससे अच्छा मैं गाती हूँ, लेकिन इस वक्त तो मैं।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका।